इस दिवाली घर पर बनाए ये आसानी से बनने वाले सुजी के लड़ू Hello friends मैं पूजा स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे अपने चैनल पूजा के कीचन में आज हम सुजी के लड़ू बनाने वाले हैं एकदम से सौफ्ट और रसीले बने हैं आप देख सकते हैं इसे बनाना काफी आसान है पर परफेक्ट मेजर्मेंट के साथ बनाओ तो ये ऐसे ही बनते हैं तो चलो इसका मेजर्मेंट देखते हैं इसके लिए पहले तो आप किसी एक कटोरी या कप को measurement के लिए set कर ले यहाँ पर हमें लेना है चार कप बारिक वाली सूजी इसके साथ डाई कप यहाँ पर मैंने शक्कर ली है शक्कर आप थोड़ी सी कम्या ज़दा कर सकते है उसी के साथ यहाँ पर हम लेंगे एक कप melted गी चार कटोरी रवा के लिए एक कटोरी यहाँ पर हमें गी लेना है अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो उसे इसके पॉट में डालकर चालूबन मोड पर थोड़ा सा पीस ले और उसी के बाद यूज करे गी यहाँ पर हमें melted ही लेना है इसी के साथ हम लेंगे कुछ dry fruits पर कुछ लिए है काजू, बादम, मनुका और थोड़े से पिस्ता यह पूरी तरह से optional है अब हम रखेंगे gas पर एक pan और उसमें डालेंगे एक से देड टेबल स्पून गी और उसमें यह जो हमारे dry fruits है उसे हम भून लेंगे dry fruits में एक अच्छा सा flavor होता है इसलिए इसे गी में अच्छी तरह से भून ले गी में भूनने के बाद में मनुका इस तरह से फूनने भी लग जाती है तो अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे उसी कड़ाई में हम दालेंगे 2 टेबल स्पून गी और इस सूजी को इसमें डाल देंगे सूजी को यूज करने के पहले इसे छनी से छान ले अगर आपके यहाँ पर धूप आती है तो इसे थोड़ी देर धूप में रखे ताकि इसमें जो मॉश्चर है वो निकल जाए अब यहाँ पर लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे इसी तरह से बूनते रहना है और वीज-बीज में हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें घी को अड़ करते रहेंगे एक साथ यहाँ पर हमें घी डालना नहीं है सूजी को बुनते हुए मुझे पाच मिनिट हो चुके है अब हम इसमें एड करेंगे यह desiccated coconut जो market में रेडिमेट मिलता है मैं उसका यूज कर रही हूँ अगर आपके पास ये नहीं है तो आप सूखे नारियल को खीज के भी यहाँ पर यूज कर सकते है अब हम नारियल के बुरादे के साथ इसे पाच मिर्ट तक ऐसे ही भूनेंगे और बीच-बीच में इस तरह से इसमें घी डालते रहेंगे desiccated coconut मतलब नारियल का बुरादा ये भी कच्चा होता है इसलिए इसे भी अच्छी तरह से भूनना ज़रूरी है सूजी को भूनते समय बिल्कुल जालाना नहीं है लो फ्लेम पर ही इसे इसी तरह से भूनते रहना है इतनी सूजी भूनने के लिए मुझे लगबग 15 मिर्ट लग चुके है अब हम सूजी को एक प्लेट में निकाल लेंगे अब उसी कड़ाई में हम डालेंगे शकर और उसे इस तरह से फैला लेंगे अब हम उसमें डालेंगे पानी पूरी शकर इसमें डूब जा इतना हमें यहापे पानी डालना है शुगर सिरप बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है इसलिए इसमें पानी ज़्यादा डालना नहीं है अब हम इसे इस तरह से मेल्ट कर लेंगे शुगर सिरप को बनाते समय ग्यास की फ्लेम लो टू मीडियम होना चाहिए और आप लगातर स्पैचुला से इसी तरह से इसे चलाते रहे ताकि ये हाड ना हो अब यहाँ पर लगबग पास से साथ प्रिट हो चुके है आप देख सकते हैं पहले से अभी ये थोड़ा सा गाड़ा हो चुका है यहाँ पर पाक हमें बिल्कुल जादा गाड़ा नहीं करना है या फिर इसकी कड़क वाली चासनी भी नहीं बनानी है पस इसे चेक करने पर एक सार वाली चासनी बन जा है इसनी देर तक ही इसे पकाना है तो लो हम इसे चेक कर लेंगे आप देख सकते हैं इस तरह से इसका तार आना चाहिए यह भी perfect है अब हम यहापे ग्यास को बंद कर देंगे अब इसमें हम डाल देंगे यह भूनी हुई सूजी याद रहे हैं यहापर ग्यास को बंद कर देना है सूजी के साथ साथ हम यहापर डालेंगे dry fruits और यहापर हमें इन सब चीजों को एक साथ mix कर लेना है पस इसे आपको mix करते समय थोड़ा सा fast करना है आपको यह थोड़ा सा गीला लग सकता है लेकिन यह लड्डू के लिए perfect है एक मिट के लिए आप इसे इस तरह से चलाते रहे और इसे एक plate में निकाल ले और इसे थंड़ा होने के लिए छोड़ दे यहापर यह पूरी तरह से थंड़ा हो चुका है इसके हम लड्डू बना लेंगे आपको जितनी साइज में यह चाहिए उतनी साइज के लड्डू बना ले यहापर यह सूजी वाला जो विश्रन है अगर वो ड्राय हो जाता है तो उसमें आप 3-4 टेबल स्पून गर्म दुड डाले यहापर हमारे सूजी के परफेक्ट लड्डू बनकर रेडी है लड्डू बनाते समय सूजी को अच्छी तरह से भूनना है दूसरी बात हमें इसका जो शुगर सीरफ है उसे ज़्यादा कड़क करना नहीं है और मेजर्मेंट सही से लेना है अगर ये सारी चीजे हम कर लेते हैं तो लड्डू इसी तरह से बनते हैं यहापर हमारे सारे लड्डू बनकर रेडी है आप इसे 10-12 दिन तक अराम से यूज़ कर सकते हैं और अगर फ्रीज में रखोगे तो ये 20-22 दिन तक अराम से चलते हैं तो आप आने वाले इस तेवार में इस रेसिपी को एक बार ज़डू ट्राइ करें और अगर आपको मेरी ये लड्डू वाली रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना ना भूले उसे के साथ बेल आइकोन को प्रेस कर ले थाकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले मिलते हैं ऐसे ही अगले नए रेसिपी के साथ अब तक के लिए बबाई एंड वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू